हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है study foundation यूट्यूब चैनल पे। Assam Higher Secondary TET के लिए हम लोग इस वीडियो से basic numericals का क्लास को स्टार्ट करेंगे और आज का वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे सेट थ्योरी के बारे में। एक क्लास नंबर वन है, तो आइए आज का वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं सेट का मतलब क्या होता है। A set is a well defined collection of object. Set क्या है? वेल डिफाइंड कलेक्शन है किसका? कोई भी ऑब्जेक्ट का। A collection which should not change from person to person. और यहाँ पे जो कलेक्शन होगा किसी भी दो पर्सन के लिए यहाँ पे वेरी नहीं होगा, यानी किसी भी दो पर्सन के लिए रिजल्ट यहाँ पे क्या होगा? सेम होगा, ठीक है। सेट थ्योरी को डेवलप किया गया था जर्मन मैथमेटिशियन के द्वारा, उनका नाम है George Cantor, George Cantor C A N T O R, ठीक है। इसके बाद हम लोग सेट का एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। एक एग्जाम्पल यहाँ पे है the vowel in English alphabet. English alphabet में भावेल कितना होता है? यहाँ पे दो पर्सन को एक क्वेश्चन पूछा गया है। एक पर्सन का नाम है सोनू, दूसरा का नाम है मोनू। तो यहाँ पे दोनों के लिए रिजल्ट क्या होगा? सेम होगा, ए ई आई ओ यू इसके लिए भी होगा और इसके लिए भी रिजल्ट सेम होगा, यानी यहाँ पे रिजल्ट क्या हुआ? सेम हुआ। इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे? एक सेट का अच्छा सा एग्जाम्पल है, ठीक है। इसके बाद एक और एग्जाम्पल को डिस्कस करते हैं। Odd natural number smaller than five. Odd natural number होना पड़ेगा, वो भी फाइव से कम होना पड़ेगा। नेचुरल नंबर जो काउंटिंग नंबर होता है वन से शुरू होता है, वो सब क्या है? नेचुरल नंबर। और ओड होना पड़ेगा, यानी जो जो नंबर दो से डिविजिबल नहीं होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ओड बोलते हैं। तो वन होगा, थ्री होगा और फाइव होगा, क्योंकि फाइव से कम तीन ही यहाँ पे क्या होगा? ओड नेचुरल नंबर होगा। ये जो है रिजल्ट सभी के लिए आ, सेम होगा, सेम फॉर ऑल, इसीलिए हम लोग बोलेंगे एक क्या है? एक सेट है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। A team of eleven best cricket batsman of the world, यानी वर्ल्ड में इलेवन बेस्ट क्रिकेटर जो है अलग अलग पर्सन के लिए यहाँ पे वेरी होगा। किसी के लिए कोई बेस्ट क्रिकेटर कोई और होगा, किसी के लिए और होगा। तो यहाँ पे रिजल्ट जो है सभी के लिए सेम नहीं होगा, इसीलिए ये सेट नहीं है, ये सेट का एग्जाम्पल नहीं है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट और भी कुछ यहाँ पे क्वेश्चन है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है the collection of all the month of the year beginning with the letter J, यानी वो मंथ का लेटर आपको बताना है जो कि जे से शुरू होता है। सो जे से जनवरी होता है, उसके बाद जून होता है, उसके बाद जुलाई होता है। ये जो है कलेक्शन सभी के लिए सेम होगा, इसीलिए क्या है? एक सेट है, ठीक है। बाकी यहाँ पे तीन क्वेश्चन और है, इसको आपको कमेंट करके इसका सही आंसर आपको बताना है, इसको प्रैक्टिस करना है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं। Set are usually denoted by capital letter. Set को हम लोग यूजली किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल लेटर से, तो आपको याद रखना है। और सेट के अंदर जो एलिमेंट्स होता है उसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं? स्मॉल लेटर से। जैसे कि natural number less than five, इसको हम लोग एन से, कैपिटल एन से डिनोट करेंगे। इसके अंदर जो एलिमेंट होगा इसको हम लोग क्या से डिनोट करेंगे? स्मॉल लेटर से। इसके बाद नेक्स्ट आप सभी को कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल को याद रखना है, जैसे कि ये सिंबल को हम लोग बोलते हैं बिलोंग्स टू। नेक्स्ट इस सिंबल को बोलते हैं डज not belong to. इस सिंबल को बोलते हैं सच डेट, यानी इस तरह होगा या फिर इस तरह होगा, इसको हम लोग बोलेंगे सच डेट।
एन मतलब नेचुरल नंबर, डब्ल्यू मतलब होल नंबर, क्यू मतलब रेशनल नंबर, जेड मतलब इंटीजर, ठीक है। तो ये सब आपको सिंबल याद रखना है। नेक्स्ट कुछ क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे दिया है A equal to one two three four five यहाँ पे दिया है। आपको ये दो सिंबल इंसर्ट करना है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो फाइव जो है ए में है, तो क्या होगा, फाइव बिलोंग्स टू ए होगा यहाँ पे। उसके बाद एट देखिए, एट इस ए के अंदर नहीं है, one two three four five six तक है, एट नहीं है तो टू के लिए क्या होगा, eight does not belong to A होगा, यहाँ पे does not belong to symbol होगा। थ्री नंबर जीरो ए में है, हाँ जीरो ए में है, ए नहीं है जीरो ए में, तो ये क्या होगा, zero does not belong to A, ठीक है। और बाकी यहाँ पे तीन क्वेश्चन और है, फोर फाइव और सिक्स, इसका सही आंसर आप सभी को कमेंट करके बताना है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट, यानी सेट को हम लोग कितना तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं या फिर सेट का कितना टाइप होता है। जनरली जनरली सेट का दो टाइप होता है, दो मेथड से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। सबसे पहला है रोस्टर या फिर टेबुलर मेथड, ठीक है, टेबुलर फॉर्म। नेक्स्ट है सेट बिल्डर फॉर्म। तो आइए इसको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला मेथड को डिस्कस करते हैं जिसका नाम है रोस्टर या फिर tabular form. In roster form all the element of a set are listed, जितना भी एलिमेंट होता है उसको हम लोग लिस्ट करते हैं। The element are being separate by comma, और एलिमेंट जो है कोमा से सेपरेट होता है और एनक्लोज करते हैं ब्रैकेट के अंदर, इस टाइप का ब्रैकेट होता है उसको इसके अंदर हम लोग एनक्लोज करते हैं। एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं, the set of all even positive integer less than seven. एक कोई सेट है, इसको हम लोग जब रिप्रेजेंट करेंगे तो रोस्टर फॉर्म में किस तरह लिखेंगे, टू कमा फोर कमा सिक्स और एक ब्रैकेट होगा, ठीक है। तो एक इस फॉर्म में ये है रोस्टर फॉर्म में। तो एग्जाम में आपको कभी भी पूछ सकता है रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए, या फिर ऐसा क्वेश्चन देगा आपको बताना होगा ये कौन सा फॉर्म में है। इसके बाद एक और एग्जांपल डिस्कस करते हैं, the set of all vowel in English alphabet. इसको हम लोग जब रोस्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे तो इस तरह लिखना होगा A comma E comma I comma O comma U, और इसके इसको हम लोग ब्रैकेट में रखेंगे। तो किस फॉर्म में है, रोस्टर फॉर्म में। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को ध्यान रखना होगा, जैसे कि it may be noted that while writing the set in roster form an element is not generally repeated. जो सेम सेम एलिमेंट होगा उसको हम लोग कभी भी रिपीट नहीं करेंगे। तो इसको एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। जैसे कोई यहाँ पे लेटर है स्कूल, इसके अंदर ओ दो टाइम आया है, तो हम लोग हम लोग को जब इसको रोस्टर फॉर्म में लिखेंगे तो ओ जो है यहाँ पे दो बार नहीं लिखेंगे, हम लोग एक ही बार लिखेंगे। S comma C comma H comma O comma L होगा, यानी जो ओ है उसको दो बार हम लोग रिपीट नहीं करेंगे। ये बात आपको रोस्टर फॉर्म में हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट टाइप को डिस्कस करते हैं जिसका नाम है set builder form. In set builder form all element of a set possess a single common property. इसमें क्या होता है, जितना भी एलिमेंट होता है उसका खुद का एक सिंगल प्रॉपर्टी होता है जो कि बाकी कोई एलिमेंट के अंदर नहीं होता नहीं होगा। एक एग्जाम्पल को डिस्कस करते हैं। For example in a set A E I O U, एक क्या है, एक्स का सिंगल प्रॉपर्टी है, यानी क्या प्रॉपर्टी है, all the element possess a common property namely each of them is vowel in English alphabet. तो इसके ऐसा और कोई यहाँ पे अल्फ़ाबेट का ऐसा प्रॉपर्टी शो नहीं करता है, तो यहाँ पे यूनिक प्रॉपर्टी होगा and no other letter possess this property. इसके बाद नेक्स्ट और भी डिस्कस करते हैं एक एग्जाम्पल और।
Denoting this letter by V, we write V equal to X such that X is a vowel in English alphabet. यानी जो हम लोग इस तरह रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये किसका एग्जाम्पल है, ये सेट बिल्डर फॉर्म का एग्जाम्पल है। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को ध्यान रखना होगा। नोट में it may be observe that we describe the element of a set by using a symbol X, any other symbol like letter Y, Z etcetera. यानी यहाँ पे एक्स से रिप्रेजेंट किए हैं, यहाँ पे एक्स जगह पे वाई, जेड कुछ भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Which is followed by colon, लेकिन वहाँ पे क्या होगा, कोलन होगा, इसको इस, इस प्रकार का जो होगा। After the sign of colon we write the characteristics property possessed by the element of a set. और इसके बाद जो एलिमेंट का कैरेक्टर होगा वो हम लोग लिखेंगे और बाद में हम लोग क्या करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे, ठीक है। इसके बाद एक और एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। यहाँ पे नंबर है 1 2 3 6 7 14 21 42। तो इसको जब लिखेंगे हम लोग सेट बिल्डर फॉर्म में तो इस प्रकार लिखेंगे x such that x is a natural number which divides 42। तो इस प्रकार हम लोग को लिखना होगा। इसके बाद कुछ, अ, मैं क्वेश्चन आप सभी के लिए यहाँ पे स्लाइड पे लाया हूँ, इसको आपको प्रैक्टिस करना है। इसका आंसर भी है, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, पीडीएफ से आप सभी लोग इसको प्रैक्टिस कर पाएंगे। दोनों का यहाँ पे क्वेश्चन है, ठीक है। ये सभी का पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे।